हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज मैं कोई recipe नहीं लाई हूँ। हाँ, आज मैं आपको अपने टमाटो के प्लांट दिखाने वाली हूँ। ये देखिए, और ये प्लांट किचन वेस्ट में डालती थी इसमें तो अपने आप उग गए हैं। किचन वेस्ट में शायद इसका बीज रहा होगा। ये देखिए कितना फल है और अंदर अंदर और फल है और सिर्फ दो प्लांट है। तो मैंने एक टूटी हुई टंकी के नीचे का पार्ट है, उसमें मिट्टी भर दी थी और किचन से जो सब्जियां, फल वगैरह का जो वेस्ट निकलता है, छिलका निकलता है, बस उनका मैं खाद बनाती हूँ, वो डाल दिया था इसमें। और डायरेक्ट भी मैंने मिट्टी के नीचे ला के दबा दिया था किचन के सब्जी के छिलके। देखिए कितने गुच्छे के गुच्छे टमाटो लगे हैं और देखकर ही मन खुश हो जाता है। और बहुत ज़्यादा मिट्टी भी नहीं है, बहुत ज़्यादा गहरी नहीं है ये टंकी, फिर भी इतनी अच्छी ग्रोथ है। तो आप लोग भी किचन से जो छिलके फल के सब्जियों के निकलते हैं वो मत फेंकिए, उससे खाद बनाइए। बहुत ही बढ़िया ज़बरदस्त खाद होती है और बहुत आसानी से बन जाती है। आप अगर चाहेंगे तो मैं उस पर भी एक वीडियो बना सकती हूँ। तो देखिए कितना फल लगा है और अंदर अंदर और फल है इसमें। तो ये वाला प्लांट थोड़ा बड़ा है, बहुत ज़्यादा फैला है, और एक और उस साइड लगा है, वो थोड़ा छोटा है, फिर भी फल बहुत है उसमें। तो ये देखिए, आप लोग भी लगाइए, पूरी तरह से ऑर्गेनिक है, कोई भी केमिकल का यूज़ नहीं किया है मैंने इसमें। और हाँ, मैं बीच में बाहर चली गई थी तो पानी भी नहीं डाल पाई थी चार पाँच दिन, और ये छत के ऊपर है। तो इसमें जो लहसुन लगी हुई थी वो सूख सी गई, देखिए थोड़ी थोड़ी दिख रही है लेकिन सूख सी गई है। और पत्तियां लहसुन की तो मैंने बहुत खा ली थी। और टमाटर नहीं सूखे हैं, देखिए अब भी अच्छे हैं। ये देखिए पक भी रहे हैं एक दो, अब आप देख सकते हैं। मैंने और भी सब्जियां लगा रखी है, नीचे लगाई है पार्किंग एरिया में, थोड़ी थोड़ी सी लगाई है करेला वगैरह, और एक दो बार वीडियो भी बनाया है मैंने उस पर, तो वो चाहे तो आप देख सकते हैं, मेरे चैनल पर है। तो मुझे बहुत शौक़ है सब्जियां और ये सब थोड़ा थोड़ा सा लगाने का। ये देखिए कितने गुच्छे के गुच्छे लगे हैं टमाटर, देखकर ही मज़ा आ जा रहा है। तो मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और न्यू है मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए। देखिए यहाँ पर भी मैंने लहसुन लगाया था, कूलर की ख़राब टंकी है ये, और यहाँ दो प्लांट पालक के उग गए थे, तो अब उनमें आ गया है फल, तो ये बीज के काम आ जाएगा। ये देखिए ये एक और है, तो इसमें फल आ रहा है पालक में। तो इस पालक से हम नए पालक के प्लांट उगाएंगे, मतलब बीज तैयार करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नए वीडियो में किसी एक अच्छी सी recipe के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you.